हेलो स्टूडेंट, आज के वीडियो में हम लोग implementation of single inheritance single inheritance को कैसे इम्प्लीमेंट करना है ये चीज़ हम लोग देखेंगे, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं कि दो क्लास सिंगल Inheritance में क्या होता है, वन टू वन का रिलेशन, यानी एक मेरा बेस क्लास रहेगा और दूसरा मेरा क्या रहेगा, डिराइव क्लास। तो एक का नाम, एक क्लास का नाम हम बी रख देंगे, एक का नाम डी रख देंगे, ठीक है। और इसमें एक सिंपल सा काम करना है कि एक में हम सम का काम करते हैं, ठीक है, ऐड कराने का दो नंबर को, और एक में हम सब्ट्रैक्शन, ठीक है, यानी माइनस का काम करते हैं। तो ये दो हम क्लास बनाएंगे, एक क्लास बी बनाएंगे, एक क्लास डी। क्लास बी के अंदर सम करने का काम करेंगे और क्लास डी के अंदर सब्ट्रैक्शन का काम करेंगे। और हम करेंगे क्या कि बी का जो प्रॉपर्टीज़ है उसको ए में, सॉरी डी में इनहेरिट करा देंगे। तो ये मेरा क्या कहलाएगा, सिंगल Inheritance, ठीक है। तो ये प्रोग्राम को हम लोग अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, एक हम पहले तो हेडर फाइल ले लेना है, hash include stream dot h hash include conio dot h, ठीक है। इसके बाद एक क्लास बना देते हैं, क्लास बी, क्लास बी, और क्लास बी के अंदर हम दो वेरिएबल ले रहे हैं, दो नंबर को ऐड करना, एक्स और वाई, ठीक है। और पब्लिक में जा कर के, पब्लिक में जाके एक फंक्शन बना रहे हैं वर्ड सम नाम से। यही था कि इसमें एक सम नाम का फंक्शन बना देंगे और जिसमें दो नंबर हमको ले लेना है और उसको ऐड करना। तो एक मैसेज इंटर टू नंबर्स, ठीक है, ये मैसेज डाल देंगे और ये दो नंबर को यहाँ पर एक एक्स में और दूसरा वाई में इनपुट करा देना, और इसके बाद फिर यहाँ पर दोनों को सम करके डिस्प्ले कर देंगे। तो सम और यहाँ एक्स प्लस वाई को ऐड करके डिस्प्ले करा देंगे, ठीक है। ये सम का काम ख़त्म और ये क्लास का काम ख़त्म, क्लास बंद। एक क्लास बन गया मेरा बी, दूसरा क्लास बनाएंगे किस नाम से, डी। तो यहाँ पर एक क्लास और बना देते हैं, क्लास डी, और इसमें वेरिएबल चलिए अलग ले लेते हैं, एक्स वाई था इसमें ए बी ले लेते हैं, पब्लिक। अब पब्लिक में एक फंक्शन बनाएंगे वॉइड सब्ट्रैक्शन के लिए, इसका नाम सब रख दे रहे हैं, ठीक है। दो वैल्यू इनपुट करना, तो एक मैसेज पहले डाल देते हैं, इंटर टू नंबर्स, ठीक है। ये दो वैल्यू इनपुट हो जाएगा, पहला वैल्यू ए में और दूसरा बी में, और फिर डिस्प्ले करा देंगे। डिस्प्ले क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर हमको डिस्प्ले करा देना लाइन चेंज करके, सब्ट्रैक्शन, ठीक है, और यहाँ हम ए माइनस बी कर देते हैं, ठीक है। तो ये ऐड का था, ये सब्ट्रैक्ट का हो गया। यहाँ पर सबको बंद कर दिए और क्लास को यहाँ पर क्लोज कर दिए, ठीक है। तो दो क्लास यहाँ मेरे पास तैयार है, एक क्लास क्लास बी जिसमें एडिशन का काम हो रहा है, एक क्लास डी जिसमें सब्ट्रैक्शन का काम हो रहा है। अब दो क्लास बनाने के बाद फिर क्या करना है नेक्स्ट, तो नेक्स्ट हमको मेन बना देते हैं, void main, void main. Main के अंदर हम किसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे, ये जो सम है जब इनहेरिट होगा तो ये प्रॉपर्टीज़ तो यहाँ आ जाएगा ना, सम तो यहाँ आ जाएगा। तो हम ऑब्जेक्ट किसका बनाएंगे, डी का। तो डी का ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो डी का ऑब्जेक्ट सम को भी कॉल करेगा और सब को भी कॉल करेगा, ठीक है। तो हम यहाँ ऑब्जेक्ट बनाएंगे डी का, डी ओ बी जे, ठीक है, ऑब्जेक्ट बन गया। अब ये ऑब्जेक्ट जो है मेरा, ये ऑब्जेक्ट इस फंक्शन को भी कॉल करेगा, इस फंक्शन को भी कॉल करेगा, क्योंकि बी का सारा प्रॉपर्टी कहाँ आ जा रहा है, डी में, बी का प्रॉपर्टी डी में आ जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट बनाने के बाद हम यहाँ कॉल करेंगे O B J dot sum, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्ट इसको कॉल करेगा, फिर ओ बी जे डॉट सब, तो यही ऑब्जेक्ट फिर इसको भी कॉल करेगा, यानी सम को भी कॉल करेगा और सब को भी, और गेट सी एच, फिर प्रोग्राम ख़त्म। लेकिन यहाँ पर अभी हम Inheritance अप्लाई नहीं किए। Inheritance अप्लाई कैसे करना, तो जिसका प्रॉपर्टी जहाँ पर आ रहा है, डी में आ रहा है ना, बी का प्रॉपर्टी कहाँ आ रहा है, डी में, तो यहाँ पर डी में हमको, यानी डी क्लास में हमको अप्लाई करना। तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे कैसे, तो कोलोन लिखना है, ठीक है, विजिबिलिटी मोड डालना डालना है। जनरली हम लोग पब्लिक का यूज़ करते हैं, प्राइवेट और प्रोटेक्टेड भी यूज़ कर सकते हैं, उसके पीछे क्या रीज़न है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। पब्लिक लिखने के बाद यहाँ पर किससे आपको प्रॉपर्टी चाहिए, बी से चाहिए, तो यहाँ लिख देंगे बी, बस, कॉमा सेमी कोलन कुछ नहीं। तो क्या होगा, बी का प्रॉपर्टीज जो है उठ करके आ जाएगा डी में। अब ये मेरा प्रोग्राम आप रन कराओगे तो ये आपको आउटपुट क्या देगा, सबसे पहले ऑब्जेक्ट हम किसका बना रहे हैं, डी का, डी का, तो ये बी को हम इनहेरिट करा रहे हैं, यानी ये जो सम है वो यहाँ आ चुका है। तो अब जो ओ बी जे डॉट सम को हम कॉल करेंगे तो क्या होगा कि ये कॉल करेगा सम को और ये सारा काम कंप्लीट करेगा, उसके बाद फिर रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। फिर हम किसको कॉल किए, ओ बी जे डॉट सब को, तो ये कॉल करेगा सब को और यहाँ पर सारा काम कंप्लीट करके ये भी रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। तो एक क्लास का प्रॉपर्टीज़ किस में चला गया, दूसरे क्लास में आ गया। और यहाँ पर हम ये क्लास, क्लास डी का हम ऑब्जेक्ट बनाए हैं और इसके थ्रू हम इसका भी प्रॉपर्टीज़ को कॉल कर रहे हैं और यही ऑब्जेक्ट के थ्रू हम इसका भी प्रॉपर्टीज़ को कॉल कर रहे हैं, दोनों प्रॉपर्टीज़ को कॉल कर रहे हैं। तो यही है मेरा सिंगल Inheritance, ठीक है। तो, तो इस वीडियो में इतना ही, thank you.